तो देखा कि दूद मागोगे तो खीर देंगे, कश्मीर मागोगे तो चीर देंगे, औरे ये वाला topic है, चलो इसी तरह से करें, आप उस debate को धियान से देखिए, ध्यान से देखिए, माल लिजए कि आप मोधी समर्थक ही है, क्या वो उस debate में आपको तरह तरह की सुचनाय दी है वो दरसल आपको इंसल्ट करता है रोज कि आप उनके वोटर हैं आपको गलत बाते बताकर जूट बाते बताकर लाल रंग का टांग बगा चेन्मिया नंस्वामी के खिलाब कुछ होगा सब साइलेंस में चले जाएंगे आजम खान के आप बकरी पे भी केस होगा घंटो घंटो बैस होने लगेगे तो वो आपको हमेशा एक अपने पडोस के मुसल्मान को वो हमेशा दुश्मन के रूप में देखना सिका रहा है मैं साफ साफ कहता हूं और इसको आप प्रेमी बन सकता ना भाई बन सकता देख लेना ऐसे किसी लड़की से आइटी सेल वाले से शादी मत कर लेना भाई बता रहा हूं ध्यान से पता चला कि दहेश तो नहीं देना चाहिए माब आपने चोरी छुपे कुछ पैसा दिया लाखो रुपे भी गया है और मिल गया और नफरत करने वाला है तो वो प्रेमी नहीं हो सकता है मुहबबत बहुत जरूरी है दोस्त मिटी से भी और इंसान से भी ऐसा नहीं हो सकता कि इंसान से मुहबबत ना करो और कहो कि हम मिटी से मुहबबत करते हैं हम मिटी से मुहबबत इसलिए करते हैं कि उस मिटी में बसने वाले इंसानों से भी मुहबबत करते हैं ये बात ध्यान रखिएगा आज इन दोर में बीजेपी के आईटी सेल के प्रभारी है विक्की मित्तल फेस्बुक पे उन्होंने क्या लिखा कि गोटसे जी की पिस्टॉल की निलामी करवा दी जी ये पता चल जाएगा देशवक्ते की आतंकवादी थे हम यहाँ पर आ गए गांधी को मारने वाले के लिए ताली बजा के आप हिंदुस्तान नहीं बना सकते नहीं बना सकते हो आप जिस देश में गांधी के हत्यारे को देशवक्त कहा जा रहा है तो गांधी क्या आतंकवादी थे अब हम यहाँ पर आ गए हैं क्या हम आपने उनको वोट दिया तो इसकी सजा इतनी दी जाएगी आपको कि आपको मुर्खों के जुंड में बदल दिया जाएगा कि एक वोट देने के बदले आप कितना प्यार करते हैं प्रधान मंतरी को लेकिन उसके बदले में आपको उस जुंड में बदला जा रहा है कि आप गांधी के हत्यारे को बोट से जी करें थोड़ा सावधान रहिए हो क्या रहा है इस देश में और वो फेस्बुक पे लिख रहे हैं ये कभी हुआ था कभी नहीं हुआ था क्योंकि ये politics, IT cell और media ये मान के चलता है कि आपने अपनी बुद्धी स्थगित कर दिया आप में बुद्धी नहीं है मैं नहीं मानता मैं उनके वोटर को बहुत सम्मान से दियान तो मुझे मालूम है कि वो एक अलग तरीके से सोच रहे है लेकिन उनसे वोट देते हैं उनसे बदला नहीं लिया जाना चाहिए उनको सजा किस बात की दी जा रही है कि उनसे ये कहा जा रहा है अब चुकि तुम उनको वोट देते हो तुम अब मुसल्मानों से नफरत करने लगे हो तो चलो अब गोटसे को भी गोटसे जी बोलो फिर मालूम नहीं अगले बार आप आपसे क्या कराएंगे आपके हाथ में बम दे देंगे कहेंगे जाके फट जाओ कहीं पे तुम नौकरी मत मांगो ये मत कीजिएगा ये मत कीजिएगा ये शर्म की बात है कि हमारे देश में गांधी की हत्या होई और ये उससे भी जादा शर्म की बात है कि एक राजनितिक दलका कारेगर तक फेस्बुक पे लिख रहा है गोटसे जी कि पिस्टॉल निलामे कीजिए तो खरीदने वाले लोग आ जाएंगे और उसके दो करोड देके साबित हो जाएगे दिश्मक्त है गांधी की लाठी की कोई कीमत नहीं है दोस्तों कोई कीमत नहीं है उनकी लाठी की उस लाठी को उन्होंने कभी किसी पे नहीं चलाई तो ये मत होने देना हलाकि अब देर हो चुकी है अब तुम्हारे पास करने के लिए कुछ है नहीं फिर भी बता रहा हूँ कि आपको एक रोबोट में बदल दिया गया है गलत गलत सुचनाओं से भरके अब आपसे सिर्फ दो ही काम लिये जाएंगे समुदाय के नाम पे धर्म के नाम पे आपको एक जुंड में बदला जाएगा कि आप जाओ उसको माराओ पहलु खान को या फिर आप सुबोत कुमार सिंग को मार के आओ उसे भी इंसाफ नहीं मिला सुबोत कुमार सिंग को भी इंसाफ नहीं मिला पहलू खान को भी इनसाफ नहीं मिला ये आप समझ रहे हो कि क्या हो रहा है समझ रहे हैं इस बात को अच्छे से समझ येगा गुसे में मत समझ येगा कोई फाइदा नहीं है दोस्तों इसलिए आपका मीडिया जो है मैं थोड़ा भटक के कह रहा हूं कहना जरूरी है फिर मौका नहीं मिलेगा आप से आपका मीडिया अब आप से बदला ले रहा है जब तक आप अपने आपको अलर्ट नहीं करेंगे एक्टिव नहीं करेंगे ये मैं क्यों कहता हूं कि आप इन अख़बारों को पढ़ना बंद कर दीजे इन ट्यानलों को देखना बंद कर दीजे और पैसा प्रधान मंतरी रहत कोश में दे दीजे ये मैं इसलिए इस उमीद में कहता हूं कि आप दबाव डालेंगे तभी मीडिया स्वतंत्र होगा तभी मीडिया स्वतंत्र होगा और एक बात जान लिजेगा मीडिया की स्वतंत्ता हमसे अपनी नौकरी के लिए नहीं कह रहे है आपके लिए कह रहे है जब मीडिया नहीं होगा आप नहीं होगे क्योंकि आपकी आवाज नहीं होगी आप चार दिन के लिए अपने कमरे में बंद कर लो भर को बोलो नहीं आप ये कर के दिखा दो और फिर सोचना कि 46 दिन से कश्मीर के लोग कैसे रह रहे हैं थैंक यू